दिल्ली के सीलमपुर इलाके के ब्रह्मपुरी मेन रोड पर एक 3 मंजिला मकान में आग लग गई। आग इतनी भीषण थी कि सूचना मिलते ही फायर की यहाँ पर 4 गाड़ियां पहुंची। वहीं आपको बता दें कि फायर ब्रिगेड को भी कड़ी मशक्कत करनी पड़ी, जिसके बाद आग पर काबू पाया गया। आग की खबर लगते ही इलाके में भी हड़कंप मच गया। आपको बता दें कि दमकल अधिकारियों को जो सूचना मिली थी कि सीलमपुर इलाके के ब्रह्मपुरी मेन रोड पर एक 3 मंजिला मकान में आग लग गई है। सूचना मिलते ही पुलिस और दमकल और एम्बुलेंस की टीम मौके पर पहुंची। करीब 1 घंटे की मशक्कत के बाद 4 फायर टेंडर ने आग पर काबू पाया। मकान के ग्राउंड फ्लोर पर नमकीन की दुकान है, जबकि ऊपरी मंजिल पर लोग रहते हैं। बताया जा रहा है कि आग सबसे पहले नमकीन की दुकान में लगती है, उसके बाद धीरे धीरे उसने पूरी बिल्डिंग को अपनी चपेटे में ले लिया। गनीमत ये रही कि इस आग में कोई भी हताहत नहीं हुआ और सभी को वक्त रहते ही निकाल लिया गया। लेकिन आग की सूचना मिलते ही देखिए इलाके में किस तरीके से लोग जो हैं वो इकट्ठा हो गए और एक बड़ा हादसा होते होते बच गया। फिलहाल राहत की बात यह है कि आग पर फायर ब्रिगेड के लोगों ने काबू पा लिया। R Soni News की तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा तरीन खबरों को पढ़ने के लिए हमारी वेबसाइट www.rsoninews.com पर विजिट करें, जहां पर आपको देश दुनिया की तमाम खबरें मिलती हैं। R Soni News के लिए आप देख रहे हैं कैमरामैन धर्मेंद्र कुमार के साथ Neeraj Awasthi की एक खास रिपोर्ट R Soni News पर।
ब्रह्मपुरी में है, लेकिन जैसे हमें बाद में सूचना मिली कि ब्रह्मपुरी में जाना, तो हम ब्रह्मपुरी में आए और देखा आकर देखा कि ये प्लास्टिक की इसमें कुछ पैकिंग है, तो उसके अंदर ये आग थी और अभी तो खैर ज़्यादा वो नहीं है, कंट्रोल हो चुकी है और लगभग ये 35-40 गज का एरिया है।
सर।